कोई एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं पांच पांच पीड़ी तक पांच राजनितिक पीड़ी तक हमारे कारेकरताओं ने जो बलिदान दिया है जो परिश्रम की पराकाश्टा करी है उसके कारण आज परिवर्थन आए और मित्रों करें मेरे हजारों कारेकरता सामने बेठे मीडिया के लोग कहते हैं भारतिय जनता पार्टी का सर्वोच सिखर आ रहे हैं मीडिया की उपस्तिति में मैं कहना चाहता हूं अभी बहुत मजल काटना बाकी है कि बहुत मजल काटना पाकी है अभी बंगाल जितना है औरिस्टा जितना है आंध्र तेलंगाना तमिल्लाड और केरल जितना है तब जाकर भारतिये जन्ता पार्टी का काम समाते हुआ मद्यपदेश में सरकार बनाना हमारा लक्स नहीं है मद्यपदेश के हर बूत के अंदर भारतिये जन्ता पार्टी का जंडा हो और बूत के अंदर हमारा प्यारा कमल खिला हो इस प्रकार के भारतिये जन्ता पार्टी की जतना के लिए नियुक्त पुर्खों ने पांच पिडी तक बलिदान और परिश्रम करकर भारतिय जनता पार्टी को यहां पर पहुचा है और आज हम सब भागयवान लोग है कि ऐसे समय में काम कर रहे हैं कि भारतिय जनता पार्टी विजय ही विजय को प्राप्त कर रही है अगर मित्रों हमारी भी एक जिन्मेदार है पचार साल तक हमारे पुर्खोंने संगर्श किया है इस बार मद्यपदेश और कैंद्र में 2018 और 2019 का जो चुना होने वाला है उसमें इस प्रकार की विजय प्राप्त करनी है जो विजय यहां से एक हवा का निर्मान करे 36 गड़ पहुंते पहुंते हवा आधी में बदले और दिल्ली तक पहुंते पहुंते सुनामी में बदल कर पूरे हिंदूस्तान के अंदर भार्तिय जन्ता पार्टी का जन्दा मेंदूर 2019 में जब नरेंद्र मोदी जी फीर से इस देश के प्रदान मंत्री बनेंगे 2018 में फीर से एक बार सीवराज जी स्राजय के मुख्य मंत्री बनेंगे ये प्रचंद विजय करा दिजिये मैं आपको गैरंटी देने आया हूं 50 साल तक पंचायद से लेके पार्लामेंट तक भार्तिय जन्ता पार्टी को कोई पराजीत नहीं करबाएगा नित्रों क्योंकि भार्तिय जन्ता पार्टी जहां जहां सत्ता पर आई वहां पर हमने वहां की परिस्तितियों को बदलने का काम कि रहा है मद्यप्रदेश के अंदर 15 साल से बार्तिय जन्ता पार्टी की सरकार है और भार्तिय जन्ता पार्टी की सरकार ने पूरे मध्यपदेश को बदलने का काम किया याद कीजिए बहुत बुजूर्ग कारेकेदा मेरे सामने बैठे मिडिया के लोग मेरे सामने है 15 साल पहले जब कॉंग्रेस की सरकार थी स्रीमान बंटादार मुख्यमंत्री थे पूरे राज्य में अव्यवस्ता कानून और व्यवस्ता का खोक्लापन, रोड के अंदर गड़े गड़े में रोड आदिवासी के घर में बीदली नहीं, गाउं में बीदली नहीं किसानों को पसल के दाम नहीं हर प्रकार से मध्यपदेश एक पीछड़ा हुआ राज्य था मध्यप्रदेश को पूरी दुनिया बिमारू राज्य में के नाम से जानती थी मैं कॉंग्रेश के मित्रों को याद कराना चाहता हूँ जो मध्यप्रदेश आप छोड़ कर गए थे वो मध्यप्रदेश बिमारू राज्य के रुप में जाना चाहता था तीम बार मध्यप्रदेश की जन्ता ने हमें आसिरवाद दिया 15 साल के बाद मध्यप्रदेश देश के विक्सीत से विक्सीत राज्यों में आज पहुंच चुका है वित्रो एक भारती जन्ता पार्टी के लिए गवरव की बाद मध्यप्रदेश के अंदर आमूर चूर परिवर्तन करने का काम भारती जन्ता पार्टी की सिवरात सिंग सरकार में किया है और परिवर्तन हर गाओं के अंदर हर गली के अंदर हर महले के अंदर हर सहर के अंदर हर घर के अंदर दिखाई परता है मैं पुछ आखड़े आपके माध्यम से मध्यपदेश के सारे कारे करता हो तक पहुंचाना चाहता हूं मित्रो मध्यपदेश में जब अन्तीम सरकार स्रीदिक विजाई सिंग की थी कॉंग्रेस की सरकार थी वो सरकार मध्यपदेश का बजेट था 20,000 करोड उगया सालाना बजेट जराज जोर से वोलो कितना था और एक बार वोलो कितना आज 15 साल के बाद 20,000 करोड का बजेट दो लाद करोड तक पोँचने का काम भारतिय जन्ता पार्थी की सरकार मध्याई वित्रो प्रदेश का जी-एस-डी-पी-एस सकल गरेल उत्पादन